पुलिस ने शुक्रवार दोपहर बाद ओवला इलाके में पुस्पांजली रेसिडेंसी में एक फ्लेट में छापे मारी कर कतित रूप से एंसेपी के पूर्व विधायक रमेश कदम जो ठाने के सेंट्रल जेल में बन थे मगर पुलिस ने इनके पास से छापे मारी कर तिरप रमेश कदम जिन्हें 2015 में एंसेपी से निलंबित कर दिया गया था शोलापुर के मोहल से निर्दली रूप से चुनाव लड़ रहे हैं सुक्रवार से जेजी हस्पताल से ठाने सेंट्रल जेल रमेश कदम को वापस लाया जा रहा था तभी उन्होंने कथित तौर पर गाड पर एक फ्लेट में ले जाने के लिए कहा गाड ने भी सहमती जताई और गाड ने भी रमेश कदम को वहां ले गया जहां वो जाना चाहते थे मगर तभी पुलिस को इसकी जानकारी मिल गई और पुलिस ने उस अस्थान पर छापे मारी की छापे मारी में रमेश कदम को एक फ्लेट में पाया गया और उनके पास से तिरपन लाख चियालिस हजार रुपे नगत बरामत किये गये हैं पुलिस ने जानकारी दी है कि नगदी आएकर बिभाग को सौब दिया गया है और इस पूरे मामले की जाच परताल की जा रही है रमेज कदम 150 करोड रुपे के अनाभ खबरों को जानने के लिए देखते रहें प्रहार टाइम ताजा तर्न खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बिल आइकॉन दबाना ना भूले अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें